पानी की समस्या लगातार बढ़ती जा रही है जब इस बारे में कुंबलगर विधायक सुरेंद्र सिंसे ग्रामिणों ने बात की तो उन्होंने मदद का भरोसा तो दिया लेकिन ये भी कहा कि मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ और मैं किस-किस को जवाब देता रहूँगा आपको सुना पे हैं विधायक और ग्रामिणों की बीच हुए बातचीत के कुछ अंच कर दो समानी समय के सामने का मना बड़ाए बोल्ड़ा घृए बोल्ड़़् आसि देली पनी पानी निया आट आठागाउ खिरो मारी बातधो हुए लो करो थे यहीं ना आपके मारी वात्व दों आप दॉद्ध हमागरा टकलिभया पानी की समय जहीं तो आपके सरपसमे कोन पूरा ओडियो सुना सच बेगड़क इस ओडियो की पूस्टी नहीं करता है लेकिन एक विदायक की तरफ अगर इस तरह की बात कही गई है तो बेहत सोचनिय है बीजेपी विदायक है सुरेंद्र सिंग जिनकी तरफ से इस तरह की बात कही गई है ये बात सामने आई है कुंबल गड़ से विदायक है साफ तोर पर उनका कहना है कि मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ जब ग्रामिडों ने उनसे सवाल किया अपनी समस्याओं को लेकर तो उनकी तरफ से जो है तरह का जवाब सामने आया देखे सच बेदड़क इस ओडियों की पुस्टी नहीं करता है पानी की समस्याओं को लेकर ये पुड़ा विवाद बताया जा रहा है कुंबल गड़ विदायक सुरेंदर सिंग एक बार पिर से यहाँ पर विवादों में फक्ते नजर आ रहे हैं जो जनता उन्हें जिता कर यहां तक लेकर आती है उन्हें इस तरह के जवाब देना अपने आप में बेहत विचारणी है चलिए इस खबर पर और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ वो उनलाइन पर जोड़ चुके हैं हमारे समवाद्दाता तरुन तरुन एक आडियो वाइरल हो रहा है बीजेपी विधायक सुरेंद्र सिंग का कुम्बलगड से विधायक हैं और साथ तोर पर कहा है ग्रामीनों को कि मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ किस तरह का यह पूरा मामला है जी बिल्कुल हमार भी आपको बता दूँ कुम्बलगड मिधायक जो सुरेंद्र सिंग की राटोड है यह पिछले लगाता है और चार बार से विधान सभा का प्रतिनी जित्तु करते आये हैं पूर मंत्री भी रहे हैं दो बार यह और जनता के भी तिसकी काफी अची छगी कर्का यह लगन पिछले कुछ दिनों में इनके दो जो है जो है अटेयो ओडियो लूएं कि थिले कुछ दिनों मेरे यह कोंग्रे जेताओ को दंगाने का जो इस तीन से नहीं ऑगया त्टा कि इंटान आइ पानी की मांग करता है जयन पतिनिजी से और ज्यादा फोर्च करने पर दोनों की बीच में घरमा गरमी हो जाती है और उस सूरत में वो यह कहते हैं कि में तुबारा नो करनी हूँ अला कि पूरे ओध्यों को सुनें तो कहिने के सुदें पर दिंग ने यह कहने कोशिश किये कि यह जिम्मेदारी मेरी निया सरपन से बात की जाए लेकिन उसको ध्यान से सुनिए लेकिन तरुन बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए आपको बता दे कि फिलाल सच बेदड़ किस ओडियो की पुस्टी नहीं करता है लेकिन अगर एक जनप्रदीनी दी इस तरह के जवाब देता है तो वो अपने आप में सोचनी है कि आखिर जनता भरोसा करें तो किस पर अपनी बात रखें तो कहा अपनी समस्याओं को लेकर तहां जाए